Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे खीरा के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। खीरा पाचन क्रिया की विकृति से कुछ स्त्री पुरुष अरुचि के शिकार होते हैं, उन्हें कुछ भी खाना पीना अच्छा नहीं लगता। ऐसे में खीरे को काटकर उस पर नींबू का रस, काली मिर्च का चूर्ण, सेंधा नमक डालकर खाने से अरुचि नष्ट होती है और अधिक भूख लगती है। खीरे का रस पथरी में लाभदायक है। इसका रस 250 ग्राम दिन में नित्य तीन बार पीना चाहिए। पेशाब की जलन, रुकावट और मधुमेह में भी लाभदायक है। इसका रस पीने से पेशाब की जलन दूर होती है। यह मूत्राशय की पथरी में अधिक लाभ करता है। खीरे के रस को गर्म करके पीने से गुर्दे के दर्द में बहुत ही आराम मिलता है। एनीमिया के रोगी को खीरे का अधिक मात्रा में सेवन करना चाहिए, क्योंकि खीरे में लौह तत्व अधिक मात्रा में होता है। जब आंखों में थकान महसूस हो तो आंखों को आराम पहुंचाने के लिए खीरे के टुकड़ों को 10 मिनट तक अपनी पलकों पर रखें। आंखों पर ठंडे पानी के छींटे मारें। इसके गोल टुकड़े काटकर 20 मिनट तक आंखों की पलकों पर रखने से आंखों के काले घेरे दूर होते हैं। उच्च रक्तचाप में खीरे की सलाद खाने व खीरे का रस पीने से रक्तचाप सामान्य स्थिति में लौट आता है। चेहरे की त्वचा के लिए खीरा एक उत्तम टॉनिक है। इसका नियमित उपयोग करते रहने से फोड़े फुंसियाँ, झुर्रियाँ तथा त्वचा का रूखापन दूर हो जाते हैं। इसके साथ ही यह त्वचा को चमकदार तथा प्राकृतिक ताजगी प्रदान करता है। प्रतिदिन खीरे की सलाद बनाकर खाने और 100 ग्राम रस सुबह शाम पीने से मधुमेह में बहुत लाभ होता है। चौथाई कप खीरे के रस में इतना ही दूध मिलाकर चेहरे तथा हाथों पर लगाने से त्वचा साफ होती है। एक बड़े चम्मच खीरे के रस में चौथाई चम्मच नींबू का रस और एक चुटकी हल्दी पाउडर मिलाएं। इसे त्वचा पर मलें। आधे घंटे बाद स्वच्छ पानी से इसे धो लें। यह लोशन हर प्रकार की त्वचा के दाग धब्बे हटाकर इसे सुंदर बनाता है। धूप के संपर्क में आने के कारण चेहरे की त्वचा का रंग गहरा होने पर चेहरे पर खीरा अथवा खीरे का रस लगाने से चेहरा साफ हो जाता है। Okay friends, thanks for watching this video.